हाँ तो यार देखो, मैं एक बात बताऊं, मैं भूल गया था इस बात को। एक्चुअली हुआ क्या कि मेरे को आज से चार पांच दिन पहले ही पता था कि jump festa होने वाला है और किस तारीख को होने वाला है, लेकिन मेरा एक वीकनेस है कि मुझे डेट नंबर याद नहीं रहते। मुझे मेरे घर के और मेरे खुद के फोन नंबर के अलावा मेरा डेट ऑफ बर्थ याद है और उसके अलावा और कोई भी नंबर याद नहीं रहता। मैं एक डेढ़ घंटे के अंदर ही भूल जाता हूँ। और यही वो रीजन है जिस वजह से मैं देखा था आज से चार पांच दिन पहले कि इतना तारीख को होगा और उसके बाद मैं भूल गया और मिसअंडरस्टैंडिंग के चलते सत्रह को मैं सत्ताईस समझ लिया था। लेकिन वो तो भला हो कि कल मैंने दोबारा से रीचेक किया तो मेरे को पता चला कि मैं तो गलत था कि भाई ये सत्रह तारीख को होने वाला है। और इसी चक्कर में मैंने कल कम्युनिटी टैब पे बोला, तुम सबको बताया था कि इंपॉर्टेंट न्यूज है, सुबह को वीडियो देखना क्यों इंपॉर्टेंट है बताता हूं। अब देखो, jump festa होने वाला है और मेरे बहुत कम सब्सक्राइबर्स को जो है jump festa के बारे में जानकारी होगा, लेकिन वहीं बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि ये jump festa साला होता है क्या है, क्या यहाँ पर किसी तरह का खास चीज होता है? तो भाई बहुत खास चीज होता है। तुम्हारे स्कूल में या कॉलेज में एनुअल फंक्शन होता है, ये jump festa भी उसी तरीके से ही वो एक एनुअल फंक्शन की तरह है। यहाँ पर होता है क्या है, शोनेन जंप के अंदर जितने भी मांगास पब्लिश होते हैं तो शोनेन जंप क्या करता है, हर साल दिसंबर के महीने में एक एनुअल फंक्शन रखता है जहां पर जितने भी शोनन मांगाकास हैं उन सबको बुलाता है जिन्हें शोनेन जंप पब्लिश करता है, और जो फेमस लेजेंडरी मांगाकास हैं उनको खास स्टेज दिया जाता है और वो लोग आकर के अपने मांगा, एनिमे या फिर उसका जो मूवी आ रहा होता है या फिर कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज होता है वो चीज जो है वो आकर के हमें jump festa में देते हैं। अब देखो, ओडा कोई भी साल आता नहीं है, लेकिन वो एक लेटर के थ्रू हमें जो है इंफॉर्मेशन दे के जाते हैं। पता नहीं इस बार भी वो आएंगे कि नहीं, ये कहना मुश्किल है, बट ओडा ज्यादातर अपना चेहरा नहीं दिखाते हैं। उनका अगर तुम चेहरा भी देखो तो बहुत पुराना वाला फेस होगा, अभी करंटली उनका चेहरा तुम नहीं देख सकते हो, लेकिन ओडा आते हैं और हमें इंपॉर्टेंट न्यूज देके जाते हैं one piece से रिलेटेड। अगर तुम सबको नहीं पता कि पिछले साल उन्होंने क्या दिया था, तो पिछले साल उन्होंने जो है हिंट दे दिया था कि लूफी का डेविल फ्रूट अवेकनिंग होने वाला है jump festa में, प्लस one piece का मूवी रेड को लेकर के भी उन्होंने इंपॉर्टेंट अनाउंस दिया था jump festa में। साथ ही साथ मैंने कल वाले कम्युनिटी टैब पे बोला था ब्लीच से रिलेटेड भी होगा, तो हाँ भाई, ब्लीच के मांगाका टीटे कुबो ने जो है पिछले साल jump festa में आकर के बताया था कि ब्लीच का एनिमे कब रिटर्न करेगा, कितने तारीख को जो है उसका एनिमे का एपिसोड आने वाला है। प्लस उससे पिछले वाले jump festa में उन्होंने जो है रिवील किया था कि ब्लीच का जो मांगा है वो कंटिन्यू होने वाला है हेल आर्क के रूप में। और हाँ, हेल आर्क का वन शॉट चैप्टर वो जो है उसके कुछ महीने बाद जो है आ गया था। अब देखो इस बार जंप फेस्टा बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाला है। वो कैसे बताता हूं। आज से पहले जितने भी जंप फेस्टास हुए थे वो सब जो है जापान के लोग ही देख पाए थे, पर फिर जब लॉकडाउन लगा, कोरोना वगैरह ये सब चीज ज्यादा फैला, तो उसके बाद जो है जंप फेस्टा को जापान में ऑनलाइन कर दिया गया। मतलब लॉकडाउन में जापान के लोग ऑनलाइन के थ्रू देख सके थे। बट फिर अचानक से इस साल जो है शोनेन जंप ने ये डिसाइड किया कि भाई क्यों ना हम जंप फेस्टा को पूरे वर्ल्ड के लोगों को दिखाएं, और इसी वजह से इस डिसीजन के चलते इस बार जंप फेस्टा पूरे वर्ल्ड के लोग देख सकेंगे। हाँ भाई, इंडियंस भी देख सकेंगे। और इसे तुम कहां देख सकते हो पता है? सबसे मस्त जगह यूट्यूब पर। और पता है जब तुम ये वीडियो देख रहे हो उस वक्त भी जंप फेस्टा चल रहा है। अब वो कैसे बता दो, मेरे पास पूरा शेड्यूल है। अगर तुम शेड्यूल को ध्यान से देखो जो तुम्हें स्क्रीन में दिखाई दे रहा होगा, यहां पर हमें टाइम के हिसाब से मांगा भी बताया गया है, उसके राइटर क्या क्या चीजें बताएंगे। बट यहाँ पर दिक्कत क्या है पता है, ये लोग ठीक है टाइम तो दे दिया, पर कौन से कंट्री का टाइम है ये चीज बताया ही नहीं है। भाई ठीक है यार टाइम दे दिया, पर जापान का, इंडिया का, अमेरिका का, फ्रांस का, सबका टाइम तो अलग अलग होता है ना। अब जापान में ग्यारह बज रहे तो इसका मतलब ये थोड़ी है इंडिया में भी ग्यारह बज रहे होंगे, सबके तो अलग अलग होंगे ना। और इसी चक्कर में यार बहुत ज्यादा दिक्कत होता है। मैं जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ सोलह तारीख को शाम का समय है, और इस वक्त पता है मैं जब जंप फेस्टा का जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है, वैसे तुमको चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और अगर नहीं मिलता है तो तुम लोग यूट्यूब पे जाकर सर्च करना jump festa official YouTube channel, तुमको लिंक मिल जाएगा। वहां पर जो लाइव वाले सेक्शन पे जाना, वहां पर तुम स्ट्रीम देख सकते हो जो भी जंप फेस्टा चल रहा है। हाँ तो टॉपिक पे आते हैं। अभी जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ सोलह तारीख शाम के समय में, तो जब मैं जाकर के चेक किया तो लाइव वाले सेक्शन में पता चलता है कि भाई जंप फेस्टा का जो फंक्शन है वो स्टार्ट होने वाला है सुबह पांच बजे से। और इसी चक्कर में यार पूरा का पूरा टाइम गड़बड़ा गया। और मैं यही सोच रहा हूं कि भाई फिर कितने बजे one piece का ब्लीच का न्यूज देखने को मिलेगा। बट फिर मैंने जो थोड़ा बहुत कैलकुलेशन वगैरह निकाला, और यहाँ पर देखो टाइमिंग बता देता हूं पहले। सबसे पहले हम बात करते हैं one piece का। जब तुम ये वीडियो देख रहे हो one piece वाले पूरी तरह से सेफ हो, टेंशन ना लो। one piece का टाइम जो दिया है वो अठारह तारीख को दिया है, आज नहीं है, सत्रह तारीख को बिल्कुल भी नहीं है। one piece का टाइम दिया है जापान के शाम के पांच से छह बजे के बीच में। अब वो चीज इंडिया में कितना बजे होगा पता ही नहीं भाई। प्लस ये स्ट्रीम जो है सुबह पांच बजे से लगा है, तो उस हिसाब से अगर हम लोग देखने जाएं तो यहाँ पर शाम के पांच से छह होंगे हमारे इंडिया के टाइम के हिसाब से दस पैंतालीस से ग्यारह पैंतालीस के बीच में। तो हो सकता है यार इसी बीच में हमें one piece का न्यूज देखने को मिले अठारह तारीख को। तो ज्यादा माथा फोड़ने का जरूरत नहीं है, तुम सब जो अठारह तारीख को जाना, सुबह के दस पैंतालीस से ग्यारह पैंतालीस के बीच में चेक करना one piece का चल रहा है तो ठीक है, और अगर नहीं चल रहा है शाम के पांच से छह बजे के बीच में चेक करना, वरना तुम पूरा जंप फेस्टा भी देख सकते हो अठारह तारीख को।
अब आते हैं ब्लीच वाले सीन पे। ब्लीच वाले सीन पे क्या है, वो होगा सत्रह तारीख को, जहां पर ब्लीच के राइटर सत्रह तारीख को शाम के सात से सात चालीस के बीच में ब्लीच का हमें बताया जाएगा क्या क्या चीजें होंगी और उसका लेकर के फंक्शन होगा। पर मेन झंझट ये है कि ये कितने बजे होगा। अब देखो, अगर इंडिया टाइम में भी शाम सात से सात चालीस के बीच में होता है वो तो तुम यार यूट्यूब पे जाकर के डायरेक्ट देख लोगे, लेकिन अगर नहीं होता है तो ये चीज होगा तुम्हारा साढ़े बारह से दो बजे के बीच के टाइम के बीच में ही होगा। ये इंडिया के टाइम के हिसाब से बता रहा हूं, क्योंकि जापान में जंप फेस्टा स्टार्ट होगा वहां के ग्यारह बजे से, पर भाई इंडिया में तो सुबह पांच बजे से स्ट्रीम चल रहा है और इसी चक्कर में पूरा पूरा शेड्यूल टाइम जो है गड़बड़ा गया। और हाँ, इस बार जंप फेस्टा में मेन जो मांगाकास हैं या फिर उसको लेकर के जो चीजें बताई जाएंगी, कौन कौन आ रहा बता देता हूं, जो स्पेशल गेस्ट समझ लो। उसमें जो है सबसे पहले जो है ब्लैक क्लोवर के राइटर आएंगे, फिर जो है जुजुत्सु काइजन वाला भी सीन चलेगा, फिर उसके बाद एक नया मांगा है, शायद मैंने इसका नाम पहली बार सुना है, शायद पुराना भी हो सकता है, अगर मैं गलत हूं तो कमेंट बॉक्स में बताना अगर तुमने इसको रीड किया है तो। The prince of the tennis two, पता नहीं यार नाम ही थोड़ा अजीब लगा पर चलता है। नेक्स्ट जो हम बोरुटो और नारुतो के राइटर जो मसाशी किशिमोटो है उनको देख सकेंगे। ये सब सत्रह तारीख का ही शेड्यूल है। इसके बाद जो है सत्रह तारीख को वो स्पेशल वाला है जो चीज जो है होगा ब्लीच को लेकर के। और हाँ, कुरोकोस बास्केटबॉल इसका चलेगा सात चालीस से आठ बीस के बीच में। ये ब्लीच के बाद ही होगा, तो मैंने ब्लीच का जो टाइम बताया उसके बाद ही देख लेना तो दिक्कत ना हो। और ये जो भी मैं टाइम बता रहा हूँ अभी, ये सब जापान का टाइम के हिसाब से बता रहा हूँ, उस हिसाब से होगा। तो मैंने जो ब्लीच वाला बताया उसके बाद ही ये वाला आएगा, तो तुम सब ब्लीच वाला जो मैंने बोला साढ़े बारह से दो के बीच में ही होगा ब्लीच का, तो उस हिसाब से ही देख लेना अपना टाइम एडजस्ट करके। इसके बाद जो है हाईक्यू का फाइनली भाई हमें कुछ जानने को मिलेगा। अब देखो हाईक्यू का मैंने मांगा रीड नहीं किया, पर मैंने उसका एनिमे देखा और हाँ भाई न्यू सीजन का वेट है मुझे, और मैं खुद इसको देखूंगा कि भाई हाईक्यू का नया सीजन कब आएगा। अब जो है आते हैं अठारह तारीख को। अठारह तारीख को जो है बाकी के बचे हुए राइटर्स के बारे में पता चलेगा वो क्या क्या चीजें लेकर के आएंगे। अठारह तारीख को जापान के टाइम के हिसाब से ग्यारह पंद्रह ए एम, सुबह के ग्यारह बजे, ग्यारह पंद्रह से हमें जो है स्पाई एक्स फैमिली के बारे में बताया जाएगा, उसके राइटर आएंगे और ये हो सकता है सुबह के पांच बज रहे हो इंडिया टाइम के हिसाब से। फिर आएगा डीमन स्लेयर का ग्यारह पैंतालीस से एक पच्चीस तक, और मैं बार बार बोल रहा हूँ यार ये जापान के टाइम के हिसाब से बता रहा हूँ, तो ये सब शायद तुमको एकदम सुबह सुबह ही जानने को मिलेगा। फिर जो है डॉक्टर स्टोन का आएगा, फिर चेनसो मैन का आएगा, स्क्रीन में सब दिख रहा है, और one piece का फाइनली आएगा सबसे लास्ट में, जिसे मैं यार जरूर देखूंगा। अब देखो इतना सब कुछ जो मैंने बता दिया ये सब तुम्हारे सर के ऊपर से गया होगा, मुझे जहां तक लगता है बहुत सारे लोगों के पल्ले नहीं पड़ेगा, लेकिन फिर भी तुम सब जो है जा करके जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है जंप फेस्टा का, वहां पर जाकर के देखो अभी क्या चल रहा है। प्लस अगर मान लो तुमसे मिस हो जाता है तो डोंट वरी यार, ब्लीच और one piece का मैं जरूर बताऊंगा वीडियो बना के, मैं तो वीडियो बनाऊंगा ही ना, तो अगर तुम सब नहीं देख पाते हो तो तुम मेरा वीडियो देख सकते हो। इसके बाद जो है अलग से वीडियो बना के लेकर के आएंगे, संडे को मस्त एंजॉय करेंगे यार। वैसे संडे को नहीं हो पाएगा, संडे को अठारह तारीख पड़ जाएगा, और हाँ सोमवार को तो देख सकते ही हो। और Jump festa को लेकर के तुम्हारे क्या विचार है यार कमेंट बॉक्स में बताओ। प्लस तुम सब देखने वाले हो कि नहीं वो भी बताना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।